हेलो डियर स्टूडेंट्स, आज का जो हमारा जो टॉपिक है नाइन्थ क्लास चैप्टर नंबर टेन जो हमारा चला हुआ है ग्रेविटेशनल फोर्स, गुरुत्वाकर्षण बल, उसका एक आज बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक है हमारे पास। ठीक है, तीन टॉपिक हैं हमारे पास आज के लिए, प्रणोद, दाब और घनत्व, इनकी thrust, Pressure और Density, दोनों की डेफिनेशन एक दूसरे से जो है रिलेटेड है, एक दूसरे के बिना तीनों की डेफिनेशन अधूरी है। और यदि हम अपने डे टू डे लाइफ में देखें तो तीनों जो हैं बड़े इंटरेस्टिंग और अजीबोगरीब सवाल दिमाग में पैदा करते हैं। हमारे दिमाग में काफ़ी सवाल आते रहते हैं कि ये चीज़ क्यों हो रही है। हम अभी आपको थोड़ा सा एग्जांपल भी देंगे और फिर हम इसकी जो है डेफिनेशन भी करेंगे बारी बारी। और बड़े इंपॉर्टेंट है हमारे पास ये नाइन्थ science में thrust, Pressure एंड Density. ये हम एट्थ क्लास में भी कवर करते हैं और नाइन्थ में भी कवर करते हैं और हम इलेवेंथ क्लास में भी इन्हीं टॉपिक को कवर करते हैं। तो इसलिए ये आज का टॉपिक बड़ा इंपॉर्टेंट है और बड़ा ही बेसिक टॉपिक है, हमें इसके बारे में जानकारी होनी चाहिए, thrust, Pressure और Density. देखिए हम पहले थोड़ा सा आपको हिंट देते हैं। बात रहेगी हमारी हिंदी में इसको बोलते हैं प्रणोद, दाब और घनत्व क्या होता है। तो चलिए हम शुरू करते हैं हमारा आज का topic pressure, thrust and density. आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल Physics.edu.rajender। चैनल को लाइक भी कीजिए और सब्सक्राइब भी कीजिए। तो शुरू करते हैं हमारा आज का टॉपिक। देखिए आपके सामने जो है कई बार दिमाग में आपने सोचा है कभी कि ऊंट रेगिस्तान में आसानी से दौड़ दौड़ लगा देता है, देखा है कभी या आपने सुना होगा। और जो एक मान लो बैल है या कोई अन्य पशु है ऊंट के अलावा, वो नहीं दौड़ सकता रेगिस्तान में। रेगिस्तान का मतलब हम क्या लेते हैं, जहाँ पे रेत ही रेत हो, क्या हो, रेत ही रेत होता है, उसको हम क्या बोलते हैं, रेगिस्तान बोलते हैं। मतलब रेत, रेत का स्थान, तो उसको क्या बोलते हैं, रेगिस्तान बोलते हैं। तो ऊंट वहाँ पर आसानी से चल जाता है, लेकिन दूसरा पशु जो है नहीं दौड़ सकता। देखिए देखोगे आपने, देखते भी हो एग्जाम्पल, तो देखिए ऊंट आसानी से दौड़ पड़ता है रेत में, उसको कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन यदि आप दौड़ना चाहो या कोई अन्य जीव दौड़ना चाहे वो नहीं दौड़ सकता। तो दूसरा देखिए सेना के जो टैंकर होते हैं जिसका भार एक हज़ार टन से भी लगभग ज़्यादा होता है, एक सतत चेन पर, सतत का मतलब लगातार, जो बीच में किसी प्रकार से टूटी हुई नहीं होती, सतत का मतलब लगातार कंटिन्यू। देखिए ये देखिए एग्जांपल देखिए, जो सेना के टैंक होते हैं वो इस तरह चेन पर टिकाए होते हैं, देखा होगा आपने। तो इसका कारण क्या है? और दूसरा यदि आप देखें, जो हमारी बड़ी गाड़ियाँ होती हैं, ट्रक होता है, गाड़ियाँ, बस होती हैं, कारें होती हैं, तो उनके टायर भी जो हैं बहुत चौड़े बनाए जाते हैं। देखिए कितना चौड़ा टायर हम देख रहे हैं। तो और देखिए दूसरा एग्जाम्पल और हम लेते हैं, जो काटने वाले औजार देखेंगे आपने, वो आगे से बड़े नुकीले होते हैं। देखा देखा ना कितना नुकीला है। काटने वाले औजारों की धार तेज क्यों होती है, ठीक है ना। अब देखिए एक क्वेश्चन और हम आपके सामने, देखिए कितने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। लोहे की गेंद पानी में डूब जाती है लेकिन बड़े बड़े जहाज नहीं डूबते। कितने बड़े बड़े जहाज होते हैं वो पानी में नहीं डूबते, लेकिन एक छोटी सी सुई होती है वो पानी में डूब जाती है। तो ये इस तरह के क्वेश्चन हमारे दिमाग में आते हैं, ऐसा क्यों हो रहा है। तो इन सभी का हमारे पास इन तीन ही पॉइंट में सबका आंसर रहेगा हमारे पास, दाब, Pressure और प्रणोद। यानी कि घनत्व की बात करेंगे यहाँ पर हम, दाब की बात करेंगे और प्रणोद की बात करेंगे। तीनों का आंसर इस तरह के जितने भी क्वेश्चन होंगे ये तीनों तभी आएंगे जब हम इनके बारे में पता होगा, ज्ञान होगा। तो चलिए शुरू करते हैं हम हमारा टॉपिक। देखिए ये क्या है, दाब। अब डेफिनेशन पे आते हैं हम। देखिए दाब, देखिए दाब आप देखते हैं दबाना, एक तरह से क्या हो गया दबाना, यानी कि Pressure, आपने कितना Pressure लगा दिया। देखिए होता ये दाब एक प्रकार से होता बल है, ये ये एक टाइप ऑफ फोर्स है, ये एक प्रकार का बल है। और किस तरह का बल है और किस तरह से लगता है, देखिए किसी सतह के इकाई क्षेत्रफल पर लगने वाले अभिलंब बल को दाब बोलते हैं। मतलब जो लंबवत लगता है, Pressure हमेशा परपेंडिकुलर जो फोर्स लगेगा ना किसी भी इकाई सतह पर। इकाई का मतलब हम छोटा पॉइंट भी ले सकते हैं, जैसे ये पॉइंट ले लिया मैंने, ये छोटा पॉइंट ले लिया, इसके लंबवत, इसके परपेंडिकुलर जो फोर्स लगता है ना, तो उसको हम क्या बोलते हैं, दाब बोलते हैं, Pressure बोलते हैं। अतः क्षेत्रफल जितना बड़ा होगा दाब उतना ही कम हो जाएगा। ध्यान रखिए, क्षेत्रफल जितना बड़ा होगा उतना ही बड़ा क्या हो जाएगा, क्षेत्रफल जितना बड़ा दाब उतना ही कम हो जाएगा। नोट कर लीजिए पॉइंट, क्षेत्रफल जितना कम होगा दाब उतना ही अधिक हो जाएगा। इसकी इकाई न्यूटन प्रति मीटर होती है, जिसे हम पास्कल भी कहते हैं। पास्कल का पॉइंट हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे, पास्कल क्या होता है। तो देखिए अभी दोबारा देखिए, क्षेत्रफल जितना बड़ा होगा दाब उतना ही कम हो जाएगा। अब हम सुई और उसकी बात कर रहे थे ना, सुई जो है डूब जाती है और जहाज जो है नहीं डूबता, तो उसमें यही है, देखिए क्षेत्रफल बड़ा हो गया, जब जहाज होगा तो दाब क्या है, कम हो जाएगा, तो इसलिए वो नहीं डूबता। क्षेत्रफल जितना कम होगा दाब उतना ही अधिक हो जाएगा, इसलिए सुई डूब जाती है, ठीक है ना। तो ये जो हमने ऊपर वाले एग्जाम्पल लिए थे ये सारे यहाँ पर भी हम कवर कर सकते हैं। इसी प्रकार जैसे ऊँट चलता है तो ऊँट के पाँव चौड़े होते हैं तो क्या हो गया, क्षेत्रफल बढ़ गया तो दाब क्या हो गया, कम हो गया, तो ऊँट आसानी से दौड़ पड़ता है। इसमें भी हम देखिए ये तीनों पॉइंट हमारे दाब, प्रणोद और घनत्व तीनों जो है एक दूसरे से रिलेटेड है, इनको ध्यान से समझिएगा, आपके बिल्कुल क्लियर हो जाएंगे पॉइंट। तो चलिए आगे चलते हैं हम। हमारा दाब का जो फार्मूला है इंपॉर्टेंट है हमारे पास, फोर्स पर यूनिट एरिया बोलते हैं, यानी कि पृष्ठ के लंबवत बल जो लगेगा, परपेंडिकुलर 90 डिग्री पे जो बल लगता है बटे में पृष्ठ का क्षेत्रफल जितना भी होगा उसको हम बोलते हैं दाब। तो देखिए इसी से बनता है ना, पृष्ठ का लंबवत बल पृष्ठ का क्षेत्रफल, यानी कि जितना क्षेत्रफल ज़्यादा हो जाएगा, देखिए क्योंकि ये बटे में है ना, डिवाइड में है, तो ये जितना ज़्यादा डिवाइड होगा तो दाब भी क्या हो जाएगा, कम होता जाएगा। तो ये इसके पीछे थ्योरी है। तो इस फार्मूले से हमें पता चलता है, क्योंकि देखिए क्या है हमारे पास फोर्स पर यूनिट एरिया है, ठीक है ना। अब मान लो फोर्स दो है और एरिया चार है मान लो। अब ये देखिए अगर जब हम चार से डिवाइड करेंगे तो कुछ आंसर आएगा, लेकिन यदि हम यहाँ पे 400 ले लें तो और कम हो जाएगा ना, इसका मतलब दाब कम होता जाएगा जितना एरिया हम बढ़ाते जाएंगे। क्लियर है पॉइंट। अब देखिए दाब जो होता है उसमें यानी कि pressure in liquid, द्रव में दाब का क्या असर होता है। द्रव के अणुओं के द्वारा बर्तन की दीवार अथवा तली के प्रति एकांक क्षेत्रफल पर लगने वाले बल को द्रव का दाब कहते हैं। मान लो जैसे कोई ये है, देखिए इसके अंदर यदि हम वो डाल देते हैं ना, द्रव डालते हैं, तो ये द्रव क्या करता है, इसकी दीवारों पर Pressure लगाता है, जोर लगाएगा, ठीक है ना। तो यही होगा, या तो दीवार पर या तली के प्रति एकांक क्षेत्र पर लगने वाले बल को द्रव का दाब कहते हैं। मतलब जो द्रव दाब लगा रहा है वो द्रव का दाब होगा। द्रव के अंदर किसी बिंदु पर द्रव के कारण दाब द्रव की सतह से उस बिंदु की गहराई द्रव के घनत्व तथा गुरुत्वीय त्वरण के गुणनफल के बराबर होती है। ये फार्मूला है, आपने नोट कर लीजिए फटाफट ध्यान से। देखिए ये यानी कि दाब जब हम द्रव की बात करेंगे, एच डी जी, एच क्या है, बिंदु की गहराई, क्या है, द्रव का घनत्व डी, कई बार हम रो ऐसे भी लिख देते हैं, रो गुरुत्वीय त्वरण के गुणनफल के बराबर होती है, यानी कि दाब बराबर एच डी, ये इंपॉर्टेंट है हमारे पास। क्लियर। अब देखिए द्रवों के जो हमारे दाब के नियम है, द्रवों में द्रव्य जो होते हैं उनमें क्या किस तरह से रहेंगे। स्थित द्रव में एक ही क्षैतिज तल में स्थित सभी बिंदुओं पर दाब समान रहेगा, ठीक है ना। जैसे मान लो आप गुब्बारे में पानी भर लेते हैं तो गुब्बारे के हर पॉइंट पर दाब क्या रहेगा, सेम रहेगा, अलग अलग नहीं रहता, कभी भी सेम रहेगा। मतलब जैसे ये कोई गुब्बारा है तो मान लो इसके अंदर हम पानी भर देते हैं या कोई गैस है, तो यहाँ इतना दबाव यहाँ भी सेम है, यहाँ भी सेम है, यहाँ भी सेम है, किसी भी पॉइंट पर देखेंगे तो हमेशा दाब क्या रहेगा, सेम रहेगा, ठीक है। ये पहला पॉइंट है। स्थिर द्रव के भीतर किसी बिंदु पर दाब प्रत्येक दिशा में बराबर होता है। अब डायरेक्ट दिशा में, हर दिशा में वही बात होगी ना, हर पॉइंट पे सभी बिंदुओं पर समान है तो दिशा में भी समान हो जाएगा। द्रव के भीतर किसी बिंदु पर दाब स्वतंत्र तल से बिंदु की गहराई के अनुक्रमानुपाती होता है, ठीक है ना, यानी कि उसका उल्टा होता है। किसी बिंदु पर द्रव का दाब घनत्व पर निर्भर करता है। ये देखिए घनत्व की बात आई, अब हम घनत्व के बारे में ही पढ़ेंगे। घनत्व अधिक होने पर दाब भी अधिक हो जाता है। देखिए जैसे ही हमारा घनत्व बढ़ेगा तो दाब भी बढ़ जाएगा। देखिए इसलिए कहा था ये तीनों जो हैं एक दूसरे से रिलेटेड है, इनको अच्छे तरीके से समझिएगा। घनत्व अधिक होने पर दाब भी बढ़ जाता है। इस प्रकार वही बल जब छोटे क्षेत्रफल पर लगता है तो अधिक दाब बड़े क्षेत्रफल पर कम दाब लगाता है। यही कारण है कि कीलों के सिरे जो है नुकीले किए जाते हैं। देखोगे ना, चाकू की तेज धार होती है, भवनों की नींव चौड़ी होती है, क्योंकि घनत्व अधिक होने पर दाब भी क्या हो जाएगा, अधिक हो जाएगा। यानी कि वही बल जब छोटे क्षेत्रफल पर लगता है तो अधिक दाब तथा बड़े क्षेत्रफल पर कम दाब लगेगा। तो ये हमारे पास इनका लॉजिक होता है। भी चाकू हैं या कील हैं, आगे से नुकीली की जाती हैं क्योंकि हमें इसी के हिसाब से काम करना होता है। अब देखिए प्रणोद की बात करेंगे जब हम। प्रणोद क्या है, द्रव्य द्वारा लगाया गया बल सदा बर्तन की दीवार या पेंदे के संपर्क क्षेत्रफल पर वितरित होता है। देखिए ये देखिए हमारे पास ये कोई बर्तन है, तो ये जो नीचे है ना पेंदा, क्या है ये पेंदा, इसी से बना है प्रणोद। पर यानी कि जो पेंदी पर लगने वाला बल है, चाहे आप इस साइड वाली पेंदी ले लो चाहे इस साइड वाली, यानी कि दीवार, पेंदी का मतलब जो नीचे का सिरा है, दीवार जो है बराबर में हो जाएगी। तो पर का मतलब पेंदी लेके चलेंगे हम। तो ये हमारी शॉर्ट ट्रिक है इसको याद करने के लिए, पेंदी प्रणोद, ठीक है ना, हो गया। यह बल सतह के लंबवत लगता है, परपेंडिकुलर लगता है सतह के। मान लो जैसे ये अगर हम ये साइड वाले ले तो ये ऐसे ही लगेगा, ये इसके परपेंडिकुलर हो गया। और यदि हम मान लो इस साइड वाले लेते हैं तो ये इस साइड भी लगेगा, ये भी परपेंडिकुलर हो गया इनके लंबवत। और यदि हम नीचे की बात करें तो फिर इस तरह से लगेगा नीचे की ओर, यानी कि हमेशा क्या लगता है, परपेंडिकुलर लगता है, लंबवत लगता है। किसी पृष्ठ या सतह के लंबवत लगे हुए प्रणोद को ही हम इस तरह से डिफाइंड करते हैं, इसी तरह से हम इसकी डेफिनेशन बनाते हैं। मतलब किसी पृष्ठ या सतह के लंबवत लगे हुए को हम क्या बोलते हैं, प्रणोद बोलते हैं, जो उसके ऊपर लगता है। क्लियर है पॉइंट। प्रणोद का SI मात्रक वही है जो बल का अर्थात न्यूटन है हमारे पास। देखिए अब छोटा शॉर्टकट में देखिए दाब क्या होता है। दाब क्या होता है, प्रणोद बटे में क्षेत्रफल यानी कि एरिया, या लंबवत बल बटे में जिस पर बल लगता है। बल मान लो गिलास पे लग रहा है, उसकी पेंदी पे लग रहा है, जहाँ भी लगेगा, तो Pressure यानी कि दाब का फार्मूला क्या हो गया, thrust बटे में एरिया यानी कि प्रणोद बटे में क्षेत्रफल, या हम बोल सकते हैं लंबवत बल या जिस पर बल लगता है। इसका मतलब स्पष्ट है, ध्यान से देखिए ये पॉइंट एग्जाम के लिए इतना ही काफ़ी है। यदि लंबवत बल या प्रणोद बराबर हो तो फिर पृष्ठ का क्षेत्रफल जितना अधिक होगा दाब उतना ही कम हो जाएगा। नोट कर लीजिए पॉइंट ध्यान से, पृष्ठ का क्षेत्रफल जितना ज़्यादा होगा, एरिया जितना ज़्यादा होगा, दाब उतना ही कम हो जाएगा। हमने आपको बताया ना पी Pressure क्या था, फोर्स पर यूनिट एरिया, वो आप याद रखिएगा। पृष्ठ का क्षेत्रफल जितना कम होगा दाब उतना ही अधिक हो जाएगा। अब जैसे ये सुई है ना, तो सुई आगे से नुकीली इसलिए बनाई है क्योंकि इसका क्षेत्रफल नीचे से कम हो गया तो Pressure उतना ही ज़्यादा बढ़ जाएगा। यानी कि सिंपल सा पॉइंट लॉजिक है हमारे पास, कम एरिया ज़्यादा दाब, कम एरिया ज़्यादा दाब, ये शॉर्ट ट्रिक हमारे याद करने की, कम एरिया ज़्यादा दाब, कम एरिया ज़्यादा दाब। क्लियर है पॉइंट। देखिए बल और दाब में क्या अंतर है, आपको ये थोड़ा सा बता देते हैं। बल की हमने डेफिनेशन जो की है वही चलेगी। वो का बल एक ऐसा कारक है जो वस्तु की स्थिति में परिवर्तन कर देता है या परिवर्तन करने की चेष्टा करता है। लेकिन पृष्ठ पर जो बल लगेगा, ये दाब क्या एक प्रकार का बल है। किसी पृष्ठ के एकांक क्षेत्रफल लगने वाले लंबवत बल को दाब कहते हैं। इसलिए इनको आपस में आपने मिलाना नहीं है, कंफ्यूज नहीं करना। बल का मान आरोपित क्षेत्रफल पर निर्भर नहीं करता है, लेकिन ये उस पर निर्भर करता है, एरिया पे निर्भर करता है। क्योंकि हमने अभी क्या देखा, कम एरिया ज़्यादा दाब, ठीक है ना, कम एरिया ज़्यादा दाब। भौतिकी में किसी पदार्थ के इकाई आयतन में निहित द्रव्यमान को उस पदार्थ का घनत्व कहते हैं, इसे रो से लिखते हैं। अभी हम आ गए हैं घनत्व वाला टॉपिक, देखिए इंपॉर्टेंट है ये भी बहुत टॉपिक। भौतिकी में किसी पदार्थ के इकाई आयतन में निहित द्रव्यमान को, देखिए इकाई आयतन में, देखिए ये इसका मतलब जो है, जो घनत्व है वो द्रव्यमान पे डिपेंड कर रहा है। किस पे डिपेंड कर रहा है? द्रव्यमान पे डिपेंड करता है। अभी हम आपको एग्जांपल देंगे किस तरह से इसको आप समझेंगे, बिल्कुल आपको क्लियर हो जाएगा ये भी घनत्व होता क्या है। डेफिनेशन हमारी यही रहेगी, किसी पदार्थ के इकाई आयतन में निहित द्रव्यमान को उस पदार्थ का घनत्व कहते हैं, Density कहते हैं। इसको हम रो से डिनोट करते हैं या डी से लिखते हैं, दोनों में हम लिख सकते हैं किसी भी तरीके से। और जो घनत्व होता है, इनके रो का मतलब घनत्व कितना किसके बराबर होता है, द्रव्यमान गुणा में आयतन। याद कर लीजिए, द्रव्यमान बटे में आयतन, द्रव्यमान बटे में आयतन। आता है घनत्व किसी पदार्थ के घनेपन की माप है। देखिए ये पॉइंट नोट कर लीजिए, घनत्व क्या है? उसका घनापन, कितना ज़्यादा घनापन है उसका। घनापन का मतलब कितना नज़दीक है वो, उसके जो अणु परमाणु हैं जितने ज़्यादा नज़दीक हो जाएंगे ना उतना ही घनत्व बढ़ जाएगा। अब देखिए मान लो एक किलो रुई है और एक किलो का जो बट्टा है हमारा, या एक किलो लोहा ले लो, तो उसमें घनत्व किसका ज़्यादा हो गया? जिसका घन ज़्यादा है, घनापन। तो घनापन देखिए ये पत्थर है या कोई बाट है तो इसका ज़्यादा होगा, रुई कितनी है, रुई बड़ी होगी, तो इसका मतलब जो घनत्व किसका ज़्यादा होगा? पत्थर का ज़्यादा होगा। वैसे ही देख लीजिए, अगर हम लोकल लैंग्वेज में दें, अब मान लो एक तो एक किलो रुई मारेंगे हम किसी आदमी को और एक किलो का पत्थर मारना है, तो किससे सिर फूटेगा? <laughs> हंसने की बात नहीं है, तो सीधी सी बात है, पत्थर से फूटे क्योंकि उसका घनत्व ज़्यादा है, ठीक है ना। और इसकी इकाई किलोग्राम प्रति घन मीटर होती है। सीधी सी बात क्या, किसी भी पदार्थ की सघनता उसका घनत्व कहलाती है, ये नोट कर लीजिए। किसी भी पदार्थ की सघनता उसका क्या कहलाती है? घनत्व। अब घनत्व को शॉर्टकट में करते हैं, किस तरह से करेंगे देखिए। किसी पदार्थ का घनत्व उसके एकांक आयतन के द्रव्यमान को कहते हैं। घनत्व क्या बटे में आयतन, नोट कर लीजिए। घनत्व क्या है? द्रव्यमान बटे में आयतन। और मात्रा क्या है इसका? किलोग्राम प्रति मीटर की तीन। क्या है? किलोग्राम मीटर की। आप देखिए ध्यान से एग्जाम्पल में, ये क्या है हमारे पास, कोई लोहे की वस्तु या बट्टा बोल सकते हैं, और ये क्या है? रुई। अब देखिए इन दोनों में, दोनों का जो मास है वो एक किलोग्राम है। कितना है? एक किलोग्राम। अब घनत्व किसका ज़्यादा है? इसका ज़्यादा है, क्योंकि इसने कम एरिया लिया है। जो वस्तु जितना कम एरिया लेगी उसका घनत्व उतना ही ज़्यादा हो जाएगा, क्योंकि घनत्व उसकी सघनता का माप होती है। तो रुई ने ज़्यादा जगह लिया तो ये इसका घनत्व कम हो जाएगा। ये देखिए हम शहद भी लेते हैं और ये नीचे पानी है, तो शहद पानी में घनत्व के मुख्य बिंदु क्या है देखिए, इंपॉर्टेंट हर एग्जाम में आता है, देखिए ध्यान से। चार डिग्री सेंटीग्रेड तापमान पर पानी का घनत्व सबसे ज़्यादा होता है, ये नोट कर लीजिए। सामान्य जल की अपेक्षा समुद्री जल का घनत्व अधिक होता है, इसलिए समुद्री जल में तैरना आसान है, नोट कर लीजिए पॉइंट। घनत्व ज्ञात करने के लिए Density मीटर का उपयोग किया जाता है। ये एग्जाम में आते हैं, हर एग्जाम में आते हैं, जो बड़े बड़े एग्जाम देते हैं उनमें भी आते हैं, इसको नोट कर लीजिए। हर बार ये हर एग्जाम में आने वाले क्वेश्चन है।
आप करते हैं आपेक्षिक घनत्व की बात। देखिए आपेक्षिक घनत्व relative density हम बार बार यूज़ करते हैं, क्या होता है ये हम पानी से रिलेटेड लेकर चलेंगे किसी को, जब हम किसी की तुलना कर देते हैं ना किसी वस्तु से, वो आपेक्षिक होती है। तो इसका मतलब जब किसी पदार्थ के घनत्व एवं चार डिग्री तापमान पर पानी के घनत्व का अनुपात उपरोक्त पदार्थ का आपेक्षिक घनत्व कहलाता है। यानी कि पदार्थ का आपेक्षिक घनत्व क्या होता है, पदार्थ का घनत्व बटे में पानी का घनत्व। ये फार्मूला याद कर लीजिए बस। आपेक्षिक घनत्व क्या होगा, पदार्थ का घनत्व बटे में पानी का घनत्व। उदाहरण देखिए, स्टील के आपेक्षिक घनत्व की गणना जब हम करते हैं, स्टील का गलत घनत्व कितना हो गया हमारे पास, सात दशमलव आठ पाँच, और पानी का घनत्व कितना हो गया, एक point zero zero gram per centimetre cube, दोनों में ग्राम पर सेंटीमीटर इसका, क्योंकि इकाई है ना इसलिए लिखते हैं। और स्टील का आपेक्षिक घनत्व, स्टील का घनत्व बटे में पानी का घनत्व हो जाएगा। यानी कि घन आपेक्षिक घनत्व क्या होता है, पानी के घनत्व से हम डिवाइड कर देते हैं, जब उसके घनत्व को पानी के घनत्व से डिवाइड कर देते हैं ना, तो वो उसका आपेक्षिक घनत्व आ जाता है। नोट कर लीजिए, किसी भी पदार्थ का आपेक्षिक घनत्व क्या होता है, जब उसके घनत्व को पदार्थ के घनत्व को पानी के घनत्व से डिवाइड कर देते हैं, भाग दे देते हैं, या उसके अनुपात को, यानी कि पदार्थ के घनत्व के अनुपात और पानी के घनत्व के अनुपात को ही हम क्या बोलते हैं, आपेक्षिक घनत्व बोलते हैं। देखिए कई बार जो हम आपेक्षिक घनत्व को क्या बोलते हैं, विशिष्ट घनत्व भी बोलते हैं, तो आपने घबराना नहीं है ये, या गुरुत्व घनत्व भी बोलते हैं, दोनों बात एक ही चीज़ है। आपेक्षिक घनत्व एक अनुपात है, इसलिए आपेक्षिक घनत्व की कोई इकाई नहीं है। द्रवों का आपेक्षिक घनत्व ज्ञात करने के लिए प्रयोग होने वाले यंत्र का नाम क्या है, हाइड्रोमीटर है। क्या है नाम, हाइड्रोमीटर। देखिए अब हम एक एग्जाम्पल ले लेते हैं लास्ट में। ये देखिए हमारे पास शूज दिए गए हैं, चप्पल दी गई है, एक लेडी चप्पल है, तो इसमें और इसमें क्या डिफरेंस है दोनों में, देखिए क्या डिफरेंस है दोनों में। क्या है अभी, it is easier to walk on soft sand if we have flat shoes. देखिए यदि मान लो इस तरह का हमारे पास शूज होता है ना, ये रेड कलर वाला जो दिया गया है ना, तो इस तरह के शूज में चलना जो है हमारे पास आसान होता है, बजाय कि जिसकी एडी जो है नुकीली होती है उसमें, यानी कि rather than the shoes with sharp heel. ठीक है, तो ये था हमारे पास आज का टॉपिक। तो आपने अच्छी तरीके।